वेलकम बैक टू SS कोचिंग तो फ्रेंड्स हम हाजी रहे आपके सामने फ्लोग यानि घड़ी का पार्ट सेकंड लेकर और पार्ट वन में हमने आपको पड़ाया था जो एक फॉर्मुला था उसमें घंटे वह मिनट की सुई के बीच में कौन बताईए उस एक फॉर्मुले से किष्ट्री से जितने भी हमारे तीन बच्के 15 मिनट चार बचके पचिस मिनट नो Cape के 15 मिनट ऐसे कोशन्स आते हैं वह सारे एक फॉर्मुले अन्य कर सोवग हो जाते हैं तो एक फॉर्म النigator से खॉर्म हमने साक फॉर्मृत की थे ऐन दूसरा हमने उसमें फॉर्मूले की बात की थी विपरीद कोश्चन की जो की होते हैं अपोजिट एंगल वाले कोश्चन की छे पांच और शे के बीच में वह क्या समय होगा जब सब्सक्रणवर करें जो में देखेते तो यहां पर जो हम देखेंगे वह दएखेंगे 90 वाले कोस्चन तो इसमें हम लिख लेते हैं यहां पर फॉर्मूला 3 की जो हम बात करेंगे इसमें हम कोश्चन देखेंगे 90 डिग्री वाले लंबत 90 डिग्री की घड़ी कम 90 डिग्री बनाती है इस तरह के कोश्चन करेंगे पीज़ब देखेंगेगे इसमें इसमेंगे इसमें जारह का बात करेंगे कि वॉर्मूला 2 की जो हम पन्यू बनात करेंगे दो कम 70 डिग्री वाले तो फ्रेंट से आप देखेंगे मैंने अभी लिखा यहां पर समय 6 से कम है तो प्लस 3 लेना है समय 6 से ज्यादा है तो माइनस 3 लेना यह कौन से समझने के लिए आपको हमारा पार्ट बन देखना बहुत जरूरी है उसमें यह थोड़ा हमने अच्छे से एक्स्प्लेइन किया था तो चलिए इसमें भी हम एक्स्प्लेइन कर देते हैं जैसे हमसे पूछा है कोश्चन हमारे पर आगया एक्जाम में साथ बज़कर साड़े साथ बज़े के बीच में वह कौन सा समय होगा जब सुनिया हमारी 90 डिगरी का एंगल बनाएंगी तो फ्रे फिले हम आपको यह बताना चाहिंगे कि अगर पेपर में आ जाता है कि अब फिरेंडर सम्बात करेंगे कि एक घंटे के बीच में कितनी बार 90 डिगरी का एंगल बनता है तो एक बार बनता है और बारा के अगर कोश्चन में आ जाए कि 12 गंटे में कितनी बार 90 डिग्री का सीफ एंगल बनता है तो बाइस बार बनेगा और 24 गंटे में पूछ लिए कितनी बार 90 डिग्री का एंगल बनेगा तो चींद बार बनेगा तो यह इस्यल लublikण को दिहान रखनी है यह आधा हो जाता है लाज वीडियो में मैंने बताया था दुबारा बता देता हूं यह 90 डिग्री का है और 180 डिग्री का पूछ लेता है तो एक गंटे में एक बार बारा गंटे में 11 बार और 24 गंटे में 22 बार यह आपको याद रखना है कहीं बार कोश्चन हमारा इस पर आ जाता है तो चलिए अभी बात कर लेते हैं जो हम यहां पर यह दिवा है तो फॉर्मुला जो इसका हम बनाएंगे हम बनाएंगे वो बनाएंगे साट बटे 11 समय प्लस माइनस 3 तो फ्रेंड्स यह बिल्कुल सेम पिछली वीडियो में जो फॉर्मुला टू कराये तो उसी का एक वीडि आप देख सकते हैं आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी तो अब हम यहां पर लेंगे साट बटे 11 समय में यहां पर हमारा साथ आ जाएगा और साथ देखिए यहां पर यानि यह घड़ी है यह 12 और यह 6 अगर 6 से कम का समय कोई कोश्चन में पूछा होता जैसे तीन बच में इनोंने पूछा है तो हम यहां पर लेंगे माइनस 3 तो 60 बटे 11 इंटू 4 तो आप यहां पर देख लेंगे यह जो आपकी वैल्यू आ जाएगी यहां पर हो जाएगा यह आपका 624 बटे 11 और अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो यह हमारा आ जाएगा को किस्ट मों बटे 11 इह Lahoda पर यह अंवारा ऐसर नहीं होगा फ्रेंट्स जैसे कि हमने पहले सिर्थ wieder कौश्य वी यह जाती है और और जब हमें कोश्चन यह पूछा है तो इसकी जो आगे वाली ट्रम होती है उसमें यह वैल्यू एड़ कर देते हैं तो यह अंसर हमारा आ जायाएगा कर देखेंगे जब घड़िया ओवर लैप करती है तो गड़िया ओवर लैप हम वाले कोश्चन भी हम यहाँ पर देख लेंगे बाते हैं कि इसमें फोर्मूला 4 बताने वाले हैं तो यह कोश्चन ओंगे ओवर लैप वाले जब सुई आ हमारी ओवर लैप करती है तो कि हन्दी में अगभर लिख जाए जाय तो यह लिख देते हैं एक शीड चाहिए वह मिनट किस हुई तो इस तरह से करके हम पर कोश्चन आ जाता है और गंटा और यहां पर हमें मिनट हमें दे दिया जाता है तो चलिए फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं इसमें फॉर्मुले की फॉर्मुला जो है इसमें होता है सिक्सी बटे 11 और समय यहां समय सीधा आपका इन्टू में होता है तो अब हम इसमें देखेंगे कि पहले तो वह देख लेते हैं जो कोशन पूछे जाते हैं कि अगर ओवरलैप एक घंटे में सुई कितनी बार ओवरलैप करती है वह करती है एक बार 12 घंटे में घंटे की और म हम बात कर ले तो उसमें 22 बार ओवरलैप करती है सेम इसी तरह यह 180 डिग्री का भी होता है और 90 डिग्री में अगर बात कर लिया जाए तो यह सारी वैल्यू टू से इंटू कर देना तो आपको आ जाएगी अभी मैंने पहले ही थोड़ी दिर पहले ही 90 डिग्री का पूंसप्ट आपको यहां पर बताया है तो यह एक बार आपको किलियर करने के लिए दुबारा से मैंने यहां पर लिख दिया है तो चलिए इसमें देख लेते हैं कोश्चन जो हमारे पर आएगा तो सपोज आप कर करती हैं अगर इस तरह का कोश्चन कभी भी हम पर आ जाता है तो हम सीधा इसे असानी से सोल्व कर देंगे फॉर्मुला हमारा इसके लिए रहेगा साट बटे ग्यारा इंटू आठ तो आठ छिक अड़तालीस यानि चार सू असी बटे ग्यारा आपका यहां पर हो जाएगा अगर इसे ग्यारा से डिवाइड करेंगे तो यहां पर आ जाएगा आपका 43 साद बटे ग्यारा तो यहां पर आ जाएगा यह आपका तो फ्रेंट जैसे कि हमने आपको हमेशा बताया है जब आपकी यह वैल्व आ जाए तो जो भी कोश्चन दिया हुआ है उसकी जो पहले ट्रम होती है उसमें ये वैल्यू एड़ कर देते हैं तो आठ दसमलव फो तरालीस साथ बटे ग्यारा डेगरी है आपका यहां पर फ्रेंड्स आंसर आ जायागा तो आपने देखा कि कितने चुटकियों में फोर्मुले से हमने यह सॉल्व कर दी है और यहां पर यह घड़ी आपकी पूरी खतम हो जाती है तो इसमें कोई इशू नहीं है और दूसरी बात यह कि इसका एक पार्ट थ्री बनाएंगे उन सम्मीं यही कॉंसेप्ट लिए जाएंगे बिना फोर्मुले के अगर आपको अच्छा लगता है कि आप फोर्मुला याद करके सारे कोश्चन सकते हैं तो एन सीज और इसमें हमें बतानी है बहुत से बच्चे पूछरे थे 610 मां का सीधा सीधा मंटिपलाई फास्ट कैसे यहाता है तो बहुत से बच्चों को तो पता होती है यह बात नहीं पता होती है दो नहीं क्यातों करनें दो पकासे ए और इन दोनों को फिर एड कर देते हैं और फिर फ्रन्ट वाली रख देते हैं यह आप देखेंगे ग्यारा के सीधा सीधा इंटिपला आ गया 11 इंटू 13 कर लीजे चाहिए आप यहाँ पर थिरी इन दोनों को एड़ कर दीजे फोर और जो फर्स्ट रम है यह यह आपका ग्यारा का मंटिपल आ गया है अगर कोई बड़ी ट्रम आ जाती है तो उसका जैसे ग्यारा इंटू यहां पर ले लेते हैं 79 तो अब आप देखेंगे यहां पर 9 आ जाएगा और इनको आप एड़ करेंगे तो यहां पर 6 लखेंगे एक केरी ओवर आ जाएगा 7 में 8 कर देंगे तो यह आपका फिर यहां पर आंसर आ जायाएगा अगर बड़ी ट्रम आ जाया तो इससे आप इसली ऐसे सॉल्व कर लेंगे कोई बीग इशू नहीं है तो कमेंट में जरूर बताईएगा वीडियो कैसे लगी और वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना